कनान पुलिस स्टेशन अंतरगत खदान नमबर 6 के इंद्रा कालरी मैनेजर रूम के पीछे दिन धाड़े दू आरूपियों ने विवाद कर वेकोली के एक सुरक्षा गाच पर गोलियां चलाई थी इसमें वह गंभी रूप से जखमी हो गया था उसका कांठी के आशा उस्पिटल में इलाज चल रहा था उसकी इलाज के दौरान मौत हो गई मौत की खबर सुनकर परिवार में शोक की लहे निर्मान हो गई 11 दिसम्बर को दुपहर के दौरान सुरक्षा रक्षक मिलिन खोबरागडे वेकोली इंदर खुली खदान नमबर 6 इस्तेत मैनेजर रूम के पीछे कोल धीपो वा पजन काटी के समय पर पैट्रोलिंग कर रहा था इससे दौरान आरूपी समीर सिद्धिकी वर राहुल जेक गोलियां चलाई इसी हाथसे में घायल मिलिन की बुधवार की रात अस्पताल में मौत हो गई उसके मौत की खबर सुनते ही जवान के घर में शोक की लहन निर्मान हुई है मिलिन की पतनी की मांग है कि नौकरी की मांग की है साथ ही मृतक जवान को सम्मान मिलना चाहिए ऐस दिमाग मिलन के पत्नी ने की है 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 साथ ही उन्होंने मांग की है कि नतक मिलन खोबरा गड़े को शहीत का दर्जाद दिना चाहिए सलमान अनिपशेक मी आपना स्माहिती देव इच्छे तो कि जे दोन तीन दियुसा पुर्वी जे मॉयल डबली सील एथे जे गोड़ी बार जाला है त्या मद्धी माहराश्रा जे सुरक्षा मामंडल चे जे अपला मिलिन खोबरा गड़े आहे त्यांचा जे गोड़ी बारात मांजे तीन दियुसा पास हुन ते आशा होस्पेटरल ला अडमिट होते परन्तो आज काल रातेरी साड़े आट वास्ता त्यांचा मुरुत्यु जाला है आनि हे खुब निरलज्य आहे कि माहमंडल यामदी जो हस्तक्षेप करता है आनि जे आस्तापने और ती कारेरत होते डूटि ओर आस्तानना आनि तीता जे मृत्यु धाला त्यांचा त्याचा मुल जे खुब अत्यांत गर्जेचा होता कि त्यांचा शलामी देना त्यावी पुलिस अद्धिक्षक यांचा कारेलाया अंतरगत जावी मिलिन के भाई से हमारी टीम ने बात की तो उन्होंने कहा कि इस मामले में जिमेदाल लोगों पर कड़ी कारवाई होनी चाहिए इस मामले में हमने अधिकारी से बात की तो उन्होंने कहा कि ये दुखत घटना है आगे उन्होंने कहा कि उस दिन और उन्हें ने आश्वासित किया है कि उसको पेंशन मिलेंगी करके तो उसके लिए कुछ डॉकुमेंट्स लगेंगे जैसे एफाया पोस्ट्माटम रिपोर्ट क्यूंकि पोस्ट्माटम तो अभी शुरू है और पोस्ट्माटम रिपोर्ट बनने में समय लगेगा उनको अगत करा गया है कि पीम मिलने में टाइम लगेगा तो उनका कहना है कि जब पूरे डॉकुमेंट्स मिल जाएगे उसके बाद हम लोग प्रोसेस कर लेंगे उसको पीडित की जो पतनी है ग्रिश्मा ये बारावी पास है करके हमको बताया गया इसके बारे में हमने जो और ये बड़ा केस है इस टाइप का MSF में पहली केस है और ESIC वालों ने मुझे आश्वाशित किया है कि उसको पेंशन मिलेगी जैसे प्यादी उसको नोकरी मिलती है तो पेंशन नहीं मिलेगी प्रोलिंग पार्टी का जवान ये जीप में पेट्रोलिंग करता है वहां फि और राइफल इसने नहीं ली इसके बारे में अभी चौकशी शुरू है अभी महामंडल में ये पहली घटना है तो इसके बारे में जैसा कि शहीदों को श्रदान जली और सन्मानपुरक श्रदान जली इसके बारे में माननिय पुलिस अदिश्यक इनों ने कहा है कि इसके ब झांसी बीसे न्यूस नाग पुरू.